नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher's Solution के यूट्यूब चैनल पे। Guess Paper की सीरीज़ में आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Teaching Of Hindi का Guess Paper, जो कि आपका रहेगा BEd 2nd Year का आपका ये सब्जेक्ट मतलब Teaching Of Hindi रहेगा। ठीक है, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब आपको क्या करना है, यूनिट वाइज बिल्कुल भी नहीं करना है। यूनिट वाइज जितने भी मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए हैं अब वो नहीं करने हैं। क्यों नहीं करने हैं? क्योंकि टा-, टाइम काफ़ी कम है। अब आपको करना है सिर्फ Guess Paper. Guess Paper में जो भी क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा कम है, लेकिन जितने भी हैं सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, Guess Paper में जो भी क्वेश्चंस मैं बता रहा हूँ हंड्रेड परसेंट वो आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। इसलिए अब आपको कम टाइम में क्या करना है, सिर्फ Guess Paper के क्वेश्चन को ही तैयार कर लेना है और सारा सारा अटैम्प्ट पेपर आप कर लेंगे। ये आपके Teacher's Solution की गारंटी है। ठीक है, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन आते रहे। कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो Guess Paper की BEd 2nd Year की रोहिलखंड यूनिवर्सिटी की आपकी अब बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और Teaching of Hindi BEd 2nd Year की एक बात बताऊं, teacher of Teaching of Hindi BEd 2nd Year का बहुत ज़्यादा ईजी है। हर साल एक ही पेपर एक ही क्वेश्चन घुमा फिरा के वही क्वेश्चन आपके आ रहे हैं। तीन चार टॉपिक हैं जिसके इर्द गिर्द आपका Teaching Of Hindi घूमता है। ठीक है, तो बात करेंगे फटाफट से और देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। देखो भाई, इतनी ज़्यादा बार रिपीट हुआ है और रिपीट क्या है, इंपॉर्टेंट क्या है, गद्य शिक्षण। गद्य शिक्षण को आपको तैयार करके जाना है। पहली बात ध्यान रखिएगा, गद्य शिक्षण को आपको तैयार करके जाना है। कहीं भी आपके क्वेश्चन बैंक में गद्य शिक्षण दिखे तो गद्य शिक्षण को हंड्रेड परसेंट तैयार करके जाना है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट गद्य शिक्षण का आपका क्वेश्चन आपको आएगा। तीन चार टॉपिक हैं, उसी के इर्द गिर्द आपका ये Teaching Of Hindi घूमता है। तो गद्य शिक्षण का जो क्वेश्चन आया है वो आपका यह है कि गद्य शिक्षण के रूप एवं उद्देश्य का वर्णन कीजिए। जो नेक्स्ट क्वेश्चन आया है गद्य शिक्षण का वो आपका यह है कि भाषा विकास में गद्य शिक्षण की उपयोगिता समझाइए, गद्य शिक्षण के सोपान बताते हुए प्रत्येक सोपान का उद्देश्य स्पष्ट कीजिए। और नेक्स्ट जो आया है गद्य शिक्षण में काठिन्य निवारण किन किन माध्यमों से किया जा सकता है। और जो नेक्स्ट जो क्वेश्चन आया है गद्य शिक्षण का, गद्य शिक्षण के प्रमुख सोपान लिखिए। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन आया है गद्य शिक्षण का, गद्य शिक्षण में काठिन्य निवारण की विभिन्न विधियां बताइए। तो ये कुछ तो क्वेश्चन आपके रिपीट ही हैं और कुछ एक दो क्वेश्चन आपको अलग दिख रहे हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, गद्य शिक्षण। गद्य शिक्षण आपको जो कि आपका एक टॉपिक रहता है, इसको आपको तैयार करके जाना है, आपके क्वेश्चन बैंक में मिल जाएगा। और ये क्वेश्चन आपको इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, सारे के सारे क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपका नेक्स्ट जो टॉपिक मैं कहूँगा तो सहायक सामग्री। सहायक सामग्री आपका काफ़ी बार पूछा गया है और हर हमेशा रिपीट होता है। ठीक है, सहायक सामग्री को करके जाना है, वही क्वेश्चन वही आंसर हमेशा वही हर साल आता है। ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन की। शिक्षण सहायक सामग्री का अर्थ स्पष्ट करते हुए इसके उद्देश्य एवं महत्व पर प्रकाश डालिए। नेक्स्ट जो आपका पूछा गया कि भाषाई कौशल विकास हेतु उपयुक्त सहायक सामग्रियों का वर्णन करते हुए उनकी उपयोगिता लिखें। नेक्स्ट जो आपका पूछा गया कि शिक्षण सहायक सामग्री से आप क्या समझते हैं, हिंदी भाषा में प्रयुक्त होने वाली प्रमुख सहायक सामग्री का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट जो आपका पूछा गया कि शिक्षण सहायक सामग्री की आवश्यकता एवं महत्व स्पष्ट कीजिए तथा हिंदी शिक्षण में प्रयुक्त होने वाली प्रमुख सामग्रियों के विषय में चर्चा कीजिए। तो ये क्वेश्चन आपका सहायक सामग्री का भी इंपॉर्टेंट रहता है, हंड्रेड परसेंट ये आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा, इसलिए इनका इसको तैयार कर लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तीन बार रिपीट हुआ है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, इसका स्क्रीनशॉट जरूर लीजिएगा। अधिगम कैप्सूल के बारे में पूछा जाता है, ठीक है। अधिगम कैप्सूल का अर्थ स्पष्ट करते हुए इसके उद्देश्य बताइए, अधिगम कैप्सूल का अर्थ स्पष्ट कीजिए, अधिगम कैप्सूल के विषय में संक्षेप में बताइए। भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ, एक तो था आपका गद्य शिक्षण और एक आपका है पद शिक्षण, है ना। पद के बारे में भी आपको पढ़ के जाना है, पद भी आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। गद्य शिक्षण और पद शिक्षण भाई बहुत ज़्यादा दोनों इंपॉर्टेंट रहते हैं, और सहायक सामग्री और आपका ये जो मैंने अभी बताया है आपका ये क्या आपका अधिगम कैप्सूल, ठीक है। नेक्स्ट जो आपका आप पद शिक्षण के बारे में कि पद पाठ योजना में आए हुए सोपानों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। नेक्स्ट जो पूछा गया पद शिक्षण के बारे में, भाषा शिक्षण में पद शिक्षण का क्या महत्व है। नेक्स्ट जो पूछा गया पद पाठ योजना के सोपान लिखिए। नेक्स्ट जो आपका पूछा गया कि हिंदी भाषा के शिक्षण में पद शिक्षण का क्या महत्व है, पद शिक्षण के उद्देश्य एवं प्रमुख सोपानों का वर्णन कीजिए। और नेक्स्ट जो आपका पूछा गया पद शिक्षण की महत्वता स्पष्ट कीजिए तथा इसके उद्देश्य एवं सोपानों पर प्रकाश डालिए। तो भाई बहुत ज़्यादा ये वाला भी आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट आपका एग्जाम में देखने को मिलेगा पद शिक्षण, गद्य शिक्षण और सहायक सामग्री, ठीक है। नेक्स्ट जो बात करते हैं व्याकरण से रिलेटेड भी आपका क्वेश्चन आता है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, याद करके जाइएगा। व्याकरण का अर्थ एवं महत्व स्पष्ट कीजिए, ऐसे आएगा। नेक्स्ट आपका जो पूछा गया था कि व्याकरण का महत्व स्पष्ट कीजिए तथा व्याकरण शिक्षण हेतु कौन कौन सी विधि सर्वाधिक उपयुक्त है। और नेक्स्ट जो आपका पूछा गया किसी भी एक व्याकरण पाठ योजना का निर्माण कीजिए। तो भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा और अपने क्वेश्चन बैंक से जरूर करिएगा। नेक्स्ट जो बात करते हैं सूक्ष्म शिक्षण काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, तीन बार आपका पूछा गया है, इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। सूक्ष्म शिक्षण एवं सामान्य शिक्षण में अंतर स्पष्ट कीजिए। नेक्स्ट जो आपका पूछा गया कि सूक्ष्म शिक्षण को परिभाषित करते हुए शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में इसकी उपयोगिता पर प्रकाश डालिए। और नेक्स्ट जो आपका पूछा गया था कि सूक्ष्म शिक्षण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है आपका सूक्ष्म शिक्षण, हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अच्छी पाठ्य पुस्तक को भी आपको पढ़ के जाना है। अच्छी पाठ्य पुस्तक आपका तीन बार आपका रिपीट हुआ है, इंपॉर्टेंट रहता है। क्वेश्चन की अगर बात की जाए कि अच्छी पाठ्य पुस्तक के चयन में हमें कौन कौन सी सावधानियां को ध्यान में रखना चाहिए। नेक्स्ट जो आपका पूछा गया था कि अच्छी पाठ्य पुस्तक के चयन में कौन कौन सी सावधानियां बरतनी अपेक्षित है। और नेक्स्ट आपका पूछा गया कि अच्छी पाठ्य पुस्तक के गुण स्पष्ट करते हुए पाठ्य पुस्तकों के चयन में रखने वाली सावधानियां। भाई एक ही क्वेश्चन है, घुमा फिरा के पूछ रहा है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गद और पद में अंतर, उद्देश्यों का अंतर पूछा है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन आपका रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा क्योंकि इसमें गद और पद दोनों की बात हो रही है। गद एवं पद शिक्षण के उद्देश्यों में क्या अंतर है और गद और पद शिक्षण के उद्देश्यों में क्या अंतर है, एक जैसा ही क्वेश्चन है, रिपीट हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, समूह शिक्षण। समूह शिक्षण वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तीन बार आपका रिपीट हुआ है, इसको भी करके जाना है, जहाँ भी समूह शिक्षण दिखे आपके क्वेश्चन बैंक में उसको पढ़ लीजिएगा।
समूह शिक्षण क्यों आवश्यक है, ऐसे पूछा गया। नेक्स्ट जो आपका पूछा गया समूह शिक्षण के विषय में बताइए। और नेक्स्ट जो आपका पूछा गया समूह शिक्षण की उपयोगिता बताइए। तो भाई तीन बार पूछा गया है समूह शिक्षण, इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तीन बार पूछा गया है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। क्वेश्चन की बात करूँ तो रचना शिक्षण अथवा पद शिक्षण के प्रमुख सोपान क्या हैं, ये तीनों क्वेश्चन आपके अलग अलग हैं, तो तीनों क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। रचना शिक्षण अथवा पद शिक्षण के प्रमुख सोपान पूछा जाता पहले में, दूसरे में पूछा था कि पाठ योजना व इकाई योजना में अंतर, ये भी आपको करके जाना है। और नेक्स्ट जो आपका पूछा गया किसी एक व्याकरण या रचना शिक्षण पाठ योजना का निर्माण कीजिए, तो ये क्वेश्चन भी आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं। तीनों क्वेश्चन थोड़े थोड़े अलग हैं, तो आप ये रचना शिक्षण और यहाँ पर तो ये रचना शिक्षण एक ही आपका बनता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहते हैं, स्क्रीनशॉट इनका ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, एक बार पूछा गया है लेकिन इंपॉर्टेंट रहता है। क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो पाठ योजना किसे कहते हैं, शिक्षण में इसकी उपयोगिता का उल्लेख कीजिए, तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, दो बार आपका रिपीट हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है कहानी के बारे में, कहानी अथवा उपन्यास शिक्षण के उद्देश्य बताइए और कहानी शिक्षण के उद्देश्य बताइए, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिएगा। तो यही थे आपके Guess Paper के जो मैंने आपको बताए, जो कि आपका रहता है Teaching Of Hindi का Guess Paper, ठीक है। सेकंड ईयर के था ये आपका Teaching Of Hindi, जो भी मैंने क्वेश्चन बताए हैं हंड्रेड परसेंट इसी में से ही आपका एग्जाम पूरा का पूरा फंसने वाला है। तो ये क्वेश्चन आपको जरूर करके जाने हैं, कोई भी क्वेश्चन आपको नहीं छोड़ना है, ठीक है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन आते रहे। कोई भी इंपॉर्टेंट Guess Paper की वीडियो अब आपकी BEd 2nd Year की बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए। तो चलिए अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहेगा, खुश रहेगा और अपने घर वालों का भी ध्यान रखिएगा। और ऑल द बेस्ट, आपके एग्जाम आने ही वाले हैं तो अच्छे से तैयारी करिएगा। Guess Paper करके जाएंगे तो हंड्रेड परसेंट पूरा पेपर अटैम्प्ट कर लेंगे, यह हमारी Teacher's Solution की गारंटी है। तो चलिए ध्यान रखिएगा अपना, पढ़ते रहेगा। थैंक यू, नमस्ते, धन्यवाद।